तो आज की इस वीडियो क्लास में सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग दशमलव भिन्न अध्याय तीन गणित का पढ़ने और समझने वाले हैं, ठीक है? कि तो किसी भी संख्या का बच्चों हमको पता है प्रसारित रूप कैसे लिखा जाता है, हम ये कक्षा पाँच और कक्षा छठवीं से पढ़ते आ रहे हैं, जैसे इकाई, दहाई, सैकड़ा। अब देखिए यहाँ पे दशमलव संख्या में हम दशांश, शतांश और सहस्रांश के बारे में जानेंगे कि ये क्या है और कैसे पढ़ना हमें समझना है। तो मान लेते हैं पहले अगर हम कोई भी अगर एक संख्या ले लेते हैं, ठीक है, अगर हम कोई भी एक संख्या ले लेते हैं, जैसे दो सौ छप्पन कोई एक संख्या है तो इसका प्रसारित रूप हम कैसे लिखते हैं? तो देखिए, छह इकाई है, पाँच दहाई है, दो सैकड़ा है। तो दो गुना सौ प्लस पाँच गुना दस प्लस छह गुना एक, यह इसका प्रसारित रूप हो गया। अब मान लीजिए हम कोई दशमलव संख्या लेते हैं, जैसे दशमलव संख्या कहिए, दशमलव भिन्न संख्या एक ही है, ठीक है, लगभग। तो दो सौ छप्पन, पहले इसको पढ़ते कैसे हैं? दशमलव के बाद वाली संख्या को बच्चों हमेशा अलग अलग पढ़ा जाता है। जैसे दो सौ छप्पन दशमलव चार पाँच सात, ठीक है, अलग अलग, चार पाँच सात। अब हमें इसका प्रसारित रूप लिखना है। सबसे पहले हम ये जानेंगे, प्रसारित रूप लिखने के पहले यह जो चार संख्या है बच्चों दशमलव की बाद, वह इकाई का एक बटे दसवां हिस्सा होता है, ठीक है। पाँच जो है संख्या, जो छह इकाई उसका एक बटे सौवा हिस्सा होता है। और ये जो सात संख्या है, यह इकाई का एक बटे हजारवां हिस्सा होता है। तो इसका प्रसारित रूप चलिए हम लोग लिखते हैं। दो गुना सौ प्लस पाँच गुना दस प्लस छह गुना एक, ये तो हमको समझ में आ गया, इकाई दहाई सैकड़ा प्लस चार दशमलव के बाद वाली जो पहली संख्या है वह इकाई का एक बटे दसवां हिस्सा होता है, ठीक है। पाँच जो है दशमलव के बाद की दूसरी वाली संख्या वह इकाई का एक बटे सौवां हिस्सा होता है। और यह जो सात है दशमलव के बाद तीसरी वाली संख्या वह इकाई का एक बटे हजारवां हिस्सा होता है। और इसे ही हम दशांश, देखिए यहाँ पर एक बटे दस को हम दशांश कहते हैं, एक बटे सौ को हम शतांश कहते हैं और एक बटे हजार को हम सहस्रांश कहते हैं। देखिए, ठीक है, सहस्रांश कहते हैं, दशांश, शतांश, सहस्रांश। तो इस तरह से हम भिन्न दशमलव भिन्न का प्रसारित रूप लिखते हैं। अब हम एक जा, बात जानेंगे कि दशमलव भिन्न की जो संख्या होती है वह कैसे हम देखेंगे कौन सी संख्या बड़ी है और कौन सी संख्या छोटी, इसको हम जानने का प्रयास करेंगे। मान लीजिए अगर हम कोई संख्या लेते हैं तीन दशमलव पांच और चार दशमलव छह, तो देखिए, यहाँ पर इकाई चार है और यहाँ पर इकाई तीन है, ठीक है? तो चार वाल, जिसकी इकाई बड़ी होती है, वह संख्या दशमलव की बड़ी होती है, ठीक है? अब मान लीजिए तीन दशमलव पांच और यहाँ पे हम तीन दशमलव चार लिखते हैं। तो देखिए, तीन दशमलव पांच, तीन दशमलव चार, यहाँ पर इकाई बराबर है, लेकिन दशांश इसमें पांच है और दशांश इसमें चार है, तो जिसका दशांश बड़ा होगा वह संख्या बड़ी होगी। तो तीन दशमलव पांच बड़ा है, तीन दशमलव चार छोटा है। अब देखिए, तीन दशमलव पांच और तीन दशमलव पांच, यहाँ पे चार ले लेते हैं और यहाँ पे छह ले लेते हैं। अब हम देखेंगे, यहाँ पे तीन है इकाई, यहाँ पे तीन है इकाई, दोनों बराबर है। दशांश जो है, दशमलव की बाद वाली संख्या यहाँ भी पांच है और यहाँ भी पांच है, दोनों बराबर है। लेकिन शतांश जो है यहाँ छह है और यहाँ शतांश चार है, तो यहाँ पे ये दोनों जो बराबर है, जिसका शतांश बड़ा होगा वह बड़ा होगा। अगर इसके पहले वाली संख्या अगर दोनों बराबर है तो। अब हम आते हैं दूसरी संख्या, तीन दशमलव पांच छह, तीन दशमलव पांच छह, यहाँ पर दो, यहाँ पर तीन। अब देखिए, यहाँ इकाई तीन, यहाँ इकाई तीन, यहाँ दशांश पांच, यहाँ दशांश पांच, यहाँ शतांश छह, यहाँ शतांश छह, लेकिन सहशांश जो है यहाँ तीन है और सहसांश जो है यहाँ दो है। इसके पहले वाली तीनों बराबर है, तो जिसका सहसांश बड़ा होगा वह संख्या बड़ी होगी। तो इस तरह से हम तुलना करते हैं दशमलव भिन्न का, ठीक है। आया बात समझ में सभी बच्चों को? अब हम लोग दशमलव भिन्न का प्रश्नावली तीन दशमलव एक को बनाएंगे, ठीक है। इसका पहला प्रश्न है, देखिए, निम्नलिखित दशमलव संख्या के जोड़े में से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो यहाँ मैंने देखिए प्रश्न लिखा हुआ है, बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। पांच दशमलव छह सात, पांच दशमलव सात। अब देखिए, इकाई यहाँ पांच है, यहाँ भी इकाई पांच है, लेकिन यहाँ दशांश छह है और यहाँ दशांश सात है। तो क्या हो गया बच्चों, पांच दशमलव सात जो संख्या है वह बड़ी है, पांच दशमलव सात संख्या जो है वह बड़ी है, ठीक है। दूसरा प्रश्न, पांच दशमलव छह शून्य, पांच दशमलव छह एक। देखिए यहाँ पांच और पांच बराबर है, यहाँ छह और दशांश छह बराबर है, लेकिन यहाँ पे शतांश जीरो है, यहाँ शतांश एक है। तो क्या हो जाएगा बच्चों, पांच दशमलव छह एक जो है संख्या बड़ी है, ठीक है।
दशमलव संख्या बड़ी है। पाँच दशमलव छह एक दशमलव संख्या बड़ी है। आप इसको संख्या यहाँ पे लिख दीजिए, दशमलव दशमलव संख्या बड़ी है, ठीक है? पाँच दशमलव छह सात, चार दशमलव छह सात। देखिए यहाँ पर इकाई चार है, यहाँ पे इकाई पाँच है। तो जिसकी इकाई बड़ी होगी वह संख्या बड़ी होगी। तो पाँच दशमलव छह सात दशमलव संख्या बड़ी है, ठीक है? यह इसका उत्तर हो गया। दूसरा प्रश्न है, देखिए यहाँ पे दूसरा प्रश्न दिया है बच्चों, जोड़िए। कुछ क्वेश्चन दिए गए ए से लेकर एफ़ तक, इसे क्या करना है, हमें जोड़ना है। तो चलिए हम लोग इसको जोड़ते हैं। कैसे देखिए संख्या को जोड़ा जाता है, इसमें हम सीखेंगे। एक दशमलव दो दो और दो दशमलव एक एक, ठीक है? तो इसको हम लिखेंगे पहले। कैसे लिखेंगे देखिए आप लोग, एक दशमलव दो दो, हमेशा जो संख्या जोड़ते हैं वह दशमलव, जो संख्या दोनों जोड़ते हैं दशमलव के नीचे दशमलव की ही संख्या को रखते हैं। दो दशमलव एक एक, तो दशमलव दो दशमलव एक एक, दो एक तीन, दो एक तीन, दशमलव का दशमलव दो एक तीन, तो यह हो गया तीन दशमलव तीन तीन। क्या उत्तर आ गया? तीन दशमलव तीन तीन, ठीक है। अब है दूसरा प्रश्न, एक दशमलव दो तीन, यहाँ लिखिए एक दशमलव दो तीन और यहाँ हम लिखेंगे ज़ीरो दशमलव एक दो, तीन दो पाँच, दो एक तीन और एक दशमलव तीन पाँच, तो यह उत्तर आ गया एक दशमलव तीन पाँच, ठीक है। अब है दो दशमलव एक तीन में शून्य दशमलव आठ सात जोड़ना है। दो दशमलव एक तीन में शून्य दशमलव आठ सात दो दो, हमेशा दशमलव के नीचे दशमलव ही रखेंगे, ठीक है। सात और तीन दस, एक लगा हाथ में, आठ एक नौ एक दस, एक लगा दस का शून्य, एक लगा हाथ में, दशमलव का दशमलव दो एक तीन, तो तीन दशमलव शून्य शून्य आया। तीन दशमलव शून्य को हम सिर्फ़ तीन लिख सकते हैं, ठीक है। तीन दशमलव शून्य शून्य को हम तीन लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है, आइए। अब यहाँ पे हमें जोड़ना है एक दशमलव दो में, एक दशमलव दो में एक दशमलव शून्य शून्य दो, तो एक दशमलव शून्य शून्य दो जोड़ेंगे। दो का दो, शून्य का शून्य, दो में शून्य जोड़े दो, दशमलव का दशमलव एक एक, ये हो गया दो, ठीक है। एक एक ये हो गया आपका दो, तो ये आपका हो गया दो दशमलव दो शून्य दो, उत्तर आ गया, ठीक है। अब हमें जोड़ना है एक दशमलव शून्य दो में एक दशमलव शून्य दो में दो दशमलव शून्य नौ नौ, तो दो दशमलव शून्य नौ नौ, ठीक है। तो नौ, नौ और दो ग्यारह, एक यहाँ लगा एक और ये दो एक तीन, तीन दशमलव एक एक नौ, ठीक है।
नेक्स्ट है एफ़ आई ए दो दशमलव तीन सात में हमें जोड़ना है तीन दशमलव सात छ ठीक है? तो छह छह बारह एक सात तेरह का तीन एक लगा हाथ में सात और तीन दस एक ग्यारह एक लगा हाथ में ग्यारह का एक यहाँ और एक तीन दो पाँच एक छ छह दशमलव एक तीन, ठीक है? तो ये हो गया आपका दूसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है बच्चों, देखिए, घटाइए। दो दशमलव तीन, यहाँ पे एक, दो, तीन प्रश्न दिए हैं, घटाना है, ठीक है? तो हम इसको चलिए घटाते हैं। क्या करते हैं बच्चों, इसको हम घटाते हैं, ठीक है? थोड़ा सा धुंधला हो गया है ये आपका। हाँ चलिए, दो दशमलव तीन चार में से एक दशमलव दो तीन को क्या करना है बच्चों, घटाना है। यहाँ पे आप इसको एडिशन लिख दीजिए, यहाँ पे हम एडिशन नहीं लिखे थे, यहाँ पे एडिशन का चिन्ह ज़रूर लगाइए, यहाँ पे एडिशन, यहाँ पे एडिशन और इस तरह से एडिशन का चिन्ह ज़रूर लगाइए, ठीक है। तो दो दशमलव तीन चार में से हमें एक दशमलव दो तीन को घटाना है, तो क्या हो गया, चार में से तीन गया एक, तीन में से दो गया एक और दो में से एक गया एक, एक दशमलव एक एक, ठीक है। अब है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, एक दशमलव शून्य एक में से शून्य दशमलव एक को घटाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम शून्य को रख सकते हैं, एक का एक, दस, यहाँ पे एक हार, एक इधर से हम हासिल लेंगे तो यह बन जाएगा दस, दस में से एक गया नौ और यहाँ बच गया आपका शून्य, शून्य दशमलव नौ एक, ठीक है। अब इस सी वाला आइए, एक दशमलव शून्य दो में से आपको घटाना है शून्य दशमलव शून्य दो, कितना घटाना है बच्चों, शून्य दशमलव शून्य दो, तो दो में से दो गया आपका शून्य शून्य और एक में से शून्य गया एक, तो आपका आ गया एक दशमलव शून्य शून्य। इसे हम सिर्फ एक भी लिख सकते हैं, ठीक है। दशमलव के बाद वाली संख्या शून्य है, हम इसे एक लिख सकते हैं। तो आपका ये तीसरा प्रश्न हो गया। चौथा प्रश्न क्या कह रहा है देखिए बच्चों, एक दशमलव दो शून्य, दो दशमलव शून्य एक, शून्य दशमलव एक दो तीन, शून्य दशमलव दो एक, एक दशमलव शून्य दो को बढ़ते क्रम में लिखिए। थोड़ा भी इसमें बच्चों कंफ्यूजन नहीं होना है, बहुत ही आसान है। इसको देखिए हम किस तरह से करेंगे। इसको करने के लिए सबसे पहले काम करेंगे, देखिए सबसे बड़ी इकाई कौन सी है, देखिए यहाँ पे एक शून्य शून्य एक, ठीक है, सबसे बड़ी इकाई दो है तो ये सबसे बड़ी संख्या है।
फिर इकाई एक दशमलव शून्य दो, एक दशमलव दो एक एक वाली इकाई को छोड़ देंगे। यानी शून्य वाली इकाई को हम सबसे पहले छोटे क्रम में लिखेंगे। तो ये शून्य दशमलव एक और शून्य दशमलव दो इकाई सबसे छोटी है। तो शून्य दशमलव एक जो है बच्चों, वो शून्य दशमलव दो से छोटी है। तो क्या लिखेंगे हम? शून्य दशमलव एक दो तीन जो है सबसे छोटा हो गया। फिर शून्य दशमलव दो एक जो है उससे बड़ा हो गया। ठीक है तो शून्य वाला हो गया। अब हम एक वाला लिखेंगे, एक दशमलव शून्य और यहाँ एक दशमलव दो है। तो एक दशमलव शून्य, एक दशमलव दो से छोटा है तो एक दशमलव शून्य दो, ठीक है। फिर एक दशमलव दो शून्य और सबसे बड़ा कौन सा है बच्चों? दो दशमलव एक, दो दशमलव दो दशमलव ज़ीरो एक, यानी बढ़ते क्रम में लिखना था ना तो सबसे छोटा, उससे बड़ा उससे बड़ा उससे बड़ा और ये दो दशमलव शून्य एक सबसे बड़ा। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों है आपका। दशमलव का प्रयोग कर निम्नलिखित को रुपए में व्यक्त कीजिए। ठीक है, इसको मैं रुपए में लिखना है। दो सौ बारह रुपए दस पैसा, पाँच रुपए पाँच पैसा, तीन सौ पंद्रह पैसा। तो पहला है दो सौ बारह रुपए दस पैसा। ठीक है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चों, इसको हमें रुपए में लिखना है तो हमें पैसा को रुपया में बदलना होगा। ठीक है तो आपको पता है कि एक रुपए में, एक रुपए में बच्चों सौ पैसा होता है, एक रुपए में सौ पैसा होता है। तो दस पैसा, दस पैसा को जब हम रुपए में बदलेंगे तो हम सौ से भाग देंगे। ठीक है, दस पैसा को जब रुपए में बदलेंगे तो सौ से हम भाग देंगे। ठीक है, और जब रुपए को पैसा से में बदलेंगे तो हम गुना करते हैं। तो शून्य और शून्य कट गया, एक बटे दस, और यह आ गया आपका बच्चों ज़ीरो दशमलव एक। ज़ीरो दशमलव कैसे आ गया? हम एक में दस से जब भाग देंगे एक, यहाँ पे हम पॉइंट लेके शून्य लिखेंगे, दस एक दस, और इस तरह से पॉइंट एक हमारा उत्तर आएगा शून्य ज़ीरो पॉइंट एक। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, दो सौ बारह में पॉइंट ज़ीरो में हम ज़ीरो दशमलव एक को जोड़ देंगे। ये हमारा रुपया हो गया। ये हमारा क्या हो गया बच्चों, रुपया हो गया, शून्य दशमलव एक रुपया। हम इसको दो सौ बारह रुपए में जोड़ देंगे। दो सौ बारह रुपए में जोड़ने के लिए हम दशमलव शून्य लिखेंगे, इसको लिखने से कोई दिक्कत नहीं, और इसमें हम शून्य दशमलव एक जोड़ देंगे। तो एक और ये हो गया दो सौ बारह, तो ये हो गया आपका रुपया में बदल गया दो सौ बारह दशमलव एक रुपया। ठीक है, बी है बच्चों आपका पांच रुपए पांच पैसा, पांच रुपए पांच पैसा। ठीक है, तो पांच रुपए पाँच पैसा, ठीक है? तो पहले हम क्या करेंगे? पाँच पैसा को रुपया में बदलेंगे। पाँच पैसा को रुपया में बदलेंगे तो क्या करेंगे बच्चों हम इसे? सौ में भाग देंगे। सौ से हम क्या करेंगे बच्चों? भाग देंगे। तो एक और यह बीस, ये हो जाएगा एक बटे बीस। अब एक बटे बीस में आप इसको भाग देंगे एक तो शून्य लेंगे, एक पॉइंट से एक शून्य लेंगे, फिर एक ज़ीरो बैठा के एक और ज़ीरो लेंगे और बीस से पाँच बार में यह सौ कट जाएगा। तो आपका कितना आ गया बच्चों? ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव। तो ये आ गया आपका ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव रुपया, ठीक है? पाँच पैसे को हमने रुपया में बदल दिया। अब हम इसको पाँच रुपए में जोड़ देंगे। तो पाँच रुपया में हम ज़ीरो दशमलव ज़ीरो दशमलव ज़ीरो पाँच को जोड़ देंगे। तो पाँच शून्य पाँच पाँच दशमलव शून्य पाँच रुपया, ये आ गया आपका उत्तर। क्या आ गया बच्चों आपका उत्तर? पाँच दशमलव शून्य पाँच रुपया, ठीक है, ये आ गया आपका उत्तर। तीसरा है ए बी सी है आपका तीन सौ पंद्रह पैसा, ठीक है, तो यहाँ हम लिखेंगे तीन सौ पंद्रह पैसा को हमें क्या करना है बच्चों? रुपया में बदलना है। तो हम क्या करेंगे? 315 में हम 100 पैसा से भाग देंगे, ठीक है, 315 रुपए में हमने 100 से भाग दिया। देखिए इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, एक और भी तरीका होता है लिखने का। 315 बटे ये 10 पे दो संख्या है, ठीक है, 10 पे दो है, इसे हम लिख सकते हैं 315 गुना ten to the power minus two, ठीक है। जब ये 10 की पावर दो को हम ऊपर ले जाएँगे तो ये माइनस हो जाता है और दो माइनस है मतलब तीन पॉइंट वन फाइव रुपया, ठीक है, माइनस दो है तो यह एक दो संख्या के पहले शून्य दशमलव आ जाएगा। आप इसको भाग देकर भी देख सकते हैं, भाग भी कर सकते हैं। जैसे 315 बटे सौ में 315, हमें 315 में 100 से भाग देना है तो 100 तीने तीन सौ पांच एक कट गया, फिर हम पॉइंट दशमलव से शून्य लिए, सौ एक सौ और यह शून्य और यह हो गया पांच, फिर एक हम शून्य बैठा दिए और सौ पचे पांच सौ, ठीक है, तो तीन दशमलव पंद्रह। तो ये आ गया आपका तीन दस, तीन सौ पंद्रह में जब हम सौ से भाग देंगे तो उत्तर आ जाएगा तीन दशमलव पंद्रह रुपया, ठीक है, तीन दशमलव पंद्रह रुपया। तो ये आपका यहाँ तक पाँच प्रश्न तक यहाँ पे आपका पूरा होता है। नेक्स्ट वीडियो क्लास में हम लोग आगे का छह प्रश्न नंबर छह से लेके प्रश्न नंबर दस तक बनाएँगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना। नेक्स्ट वीडियो क्लास में हम जरूर इसका प्रश्न नंबर छह से शुरू करेंगे।